बिहार में विधानसभा चुनाव से पहले यात्रा पर क्यों निकलेंगे नीतीश कुमार? सीएम का मकसद जानिए। नमस्कार, मैं संयुक्ता देशमुख और आप देख रहे हैं खबर 10tak। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जल्द ही राज्य की महिलाओं से जुड़ने के लिए एक खास यात्रा शुरू करने वाले हैं। इस यात्रा का मकसद होगा महिलाओं के लिए चलाई जा रही योजनाओं पर उनकी प्रतिक्रिया जानना और आने वाले विधानसभा चुनावों से पहले उनका समर्थन हासिल करना। माना जा रहा है कि ये यात्रा छठ पूजा के बाद शुरू कर सकते हैं। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जल्द ही एक बार फिर राज्य में यात्रा निकाल सकते हैं। बीते दिनों इस बात के संकेत मंत्री लेशी सिंह ने दिए थे। बता दें कि नीतीश कुमार इससे पहले भी कई बार राज्य में यात्रा पर निकल चुके थे, लेकिन इस बार उनकी यात्रा अलग रहेगी। माना जा रहा है कि विधानसभा चुनाव से पहले सीएम छठ पूजा के बाद नवंबर में ये यात्रा शुरू कर सकते हैं। इस यात्रा के जरिए नीतीश कुमार राज्य की आधी आबादी यानी महिलाओं के मन की बात समझने की कोशिश करेंगे। दरअसल बिहार की राजनीति में इन दिनों यात्रा पदयात्रा का काफी चलन देखने को मिल रहा है। चुनावी रणनीतिकार प्रशांत किशोर बिहार में पिछले साल से पदयात्रा कर रहे हैं। पीके अपने संगठन जनसुराज के 2 अक्टूबर को एक राजनीतिक दल में तब्दील कर देंगे। पीके की पार्टी विधानसभा चुनाव भी लड़ेगी। इधर बिहार के पूर्व उप मुख्यमंत्री और नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने भी बिहार में आभार यात्रा शुरू कर दी है। इस यात्रा के जरिए तेजस्वी अपनी पार्टी राजद के लिए चुनावी माहौल भांपने की कोशिश तो कर ही रही है, साथ ही जनता की नब्ज भी टटोलने में लगे हैं। बिहार की राजनीति में माहिर खिलाड़ी माने जाने वाले नीतीश कुमार भी यात्रा के जरिए वोटर के मन की बात जानने की कोशिश करेंगे। बिहार विधानसभा चुनाव से पहले नीतीश कुमार राज्य सरकार की चलाई जा रही महिलाओं से जुड़ी योजनाओं पर सीधे लाभार्थियों से बातचीत करेंगे और उनकी प्रतिक्रिया लेंगे। नीतीश कुमार पहले भी अपनी समाधान यात्रा के दौरान सरकारी योजनाओं का जायजा ले चुके हैं, लेकिन ये पहली बार होगा जब उनकी कोई यात्रा खासतौर पर महिलाओं पर केंद्रित हो। जेडीयू नेता और नीतीश सरकार में मंत्री लेशी सिंह ने इस बात की पुष्टि करते हुए कहा था, नीतीश कुमार महिलाओं से संवाद करेंगे और महिला सशक्तिकरण के लिए सरकार की विभिन्न पहलों पर उनके अनुभव सुनेंगे। मुख्यमंत्री ने महिलाओं के लिए सालों से काफी काम किया है। पंचायती राज्य में महिलाओं को 50% आरक्षण दिया और सरकारी नौकरी में महिलाओं के लिए 35% रिजर्वेशन दिया।
चुनावी जानकारों का मानना है कि नीतीश कुमार का महिला मतदाताओं के बीच अच्छा खासा जनाधार है। महिलाओं के लिए कई सरकारी योजनाएं शुरू करने, आरक्षण नीति और शराबबंदी जैसे कदमों के कारण नीतीश कुमार ने महिलाओं का विश्वास जीता है। बिहार की राजनीति के जानकार ओम प्रकाश अश्क का कहना है कि सभी पार्टियों के लिए महिला एक कोर वोट बैंक है। जेडीयू के लिए महिला वोटर और भी खास है, इसलिए विधानसभा चुनाव से पहले नीतीश कुमार का इस कोर वोट को अपना, अपनी पार्टी के लिए और मजबूत करना चाहते हैं। उन्होंने कहा कि 2016 में नीतीश कुमार ने बिहार में शराबबंदी लागू कराई। उनकी इस पहल को महिलाओं ने काफी सराहा। हालांकि विपक्ष शराबबंदी को विफल बता रहा है, लेकिन महिलाओं के बीच नीतीश कुमार की लोकप्रियता का यह एक बड़ा कारण है। एक एकाध केस को छोड़कर छोड़ दे तो आप जमीन स्तर पर जाकर महिलाओं से इस बारे में बात करें तो जवाब पॉजिटिव ही मिलेगा। इस वीडियो में इतना ही। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो शेयर कर दीजिए, हमारे चैनल खबर 10tak को सब्सक्राइब कर दीजिए और अगर कोई सुझाव देना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में आपका स्वागत है। नमस्कार।